नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम। आज मैं आपको बताऊंगा कि अक्टूबर महीने में ऐसा कौन सा आठ लग्न और राशि है जो सबसे ज्यादा लकी है। जी हां, आठ ऐसे कौन से लग्न और राशि ऐसे हैं जिनके हर मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, जिनके हर क्षेत्रों में उनको सफलता की प्राप्ति होगी और सारे उनके रुके हुए काम और सारे उनके बाधित काम निश्चित तौर पे प्रारंभ होना चालू हो जाएगा। ये जो भी भविष्यवाणी मैं करूंगा ये ग्रहों के स्थितियों के आधार पे करूंगा, ग्रहों के गोचर के आधार पे करूंगा, क्योंकि आठ लग्न और राशि अक्टूबर महीने में आप ऐसे हैं कि किसी काम के लिए आप थोड़ा भी संघर्ष कर रहे हैं, किसी काम के लिए आप थोड़ा भी स्ट्रगल कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन बहुत बार आपको कर्म करने के बाद भी आपको उस क्षेत्रों में सफलता जो प्राप्त नहीं हो पा रही थी, तो अगर इस महीने आप थोड़ा सा एफर्ट लगाते हैं तो निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलना तय है, क्योंकि ग्रहों की स्थितियां इस प्रकार से आपके समक्ष हो चुकी हैं कि आप चाहें तो उसका पूर्ण रूपेण फल प्राप्त कर सकते हैं। आखिर ऐसा क्यों होगा, किस लिए होगा, ये मैं स्पष्ट तौर पे बताऊंगा। तो चलिए अब मैं प्रारंभ करता हूं अक्टूबर महीने का आठ लग्न और राशि जो लकी है, जिसको मिलेगा सफलता का वरदान और पूर्ण होंगे हर मनोकामनाएं। आखिर क्यों? जिसमें सबसे पहले मैं प्रारंभ करूंगा वृषभ लग्न व राशि वाले। वृषभ लग्न व राशि वाले, अगर आपकी ग्रहों की स्थितियों की चर्चा अगर करें तो सर्वप्रथम देखिए क्या होगा। आपके लग्न के मालिक शुक्र जो हैं वो हैं तो स्व राशि का, यानी तुला राशि का दो अक्टूबर तक। दो अक्टूबर से वह आ जाएंगे अपनी समगृह राशि वृश्चिक में और वह आ जाएंगे आपके कुंडली के सप्तम हाउस में। जब सप्तम हाउस में आ जाएंगे तो आपके विवाह के लिए उपयुक्त और बेहतर बेहतर रिश्ते आने चालू हो जाएंगे। पार्टनरशिपिंग और व्यवसाय में सुधार हो जाएगा और लगन पे अपनी दृष्टि अपनी स्वयं की राशि को देखेंगे तो आपको मान सम्मान और लोगों के मध्य में प्रतिष्ठित बनाने वाला रहेगा। दूसरी महत्वपूर्ण कहानी ये है कि आपके कर्म क्षेत्र के स्वामी होते हैं शनि, और शनि है वक्री। ग्यारह अक्टूबर से हो जाएंगे मार्गी और उसी के साथ बृहस्पति बैठे हुए जो अठारह अक्टूबर को वो भी हो जाएंगे मार्गी। यानी शनि अपनी स्वयं की राशि में मार्गी हो जाएंगे, जो कर्म क्षेत्र के मालिक हैं आपको, जो नए व्यापार और नए जॉब के अच्छे अच्छे ऑफर लाएंगे, पिता से सीनियर अधिकारियों से तालमेल में सुधार के साथ। और बृहस्पति अठारह अक्टूबर से जब मार्गी होंगे तो विदेश जाने की संभावनाओं को बढ़ा देगा। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि आपकी कुंडली में बाईस अक्टूबर से मंगल जो है ये छठे घर में आ जाएंगे, अपने कारकत्व प्रभाव में आ जाएंगे, जिस कारण से क्या होगा कि आपको कर्ज से यह मुक्ति कराने वाला रहेगा। विवाह के लिए उपयुक्त रिश्तों के अलावा लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का भी लाभ देने में यह कारगर हो जाएगा। इसलिए मैंने बताया कि आपके कुंडली में कहीं न तो कहीं आप लकी होने वाले हैं। तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी यह भी है कि बुध जो आपकी कुंडली में धन के मालिक होते हैं और आपकी कुंडली में पंचमेश होते हैं, ये 2 अक्टूबर से ही पंचम स्थान अपने उच्चस्थ स्थान पर बैठ के भद्र योग की स्थिति कर देंगे, जिसके कारण आपको अचानक अचानक धन की प्राप्ति, शिक्षा में, संतान में और प्रेम प्रसंग में किसी प्रकार की जो बाधाएं आ रही थी वह भी दूर हो जाएंगी। इसीलिए मैंने कहा कि अक्टूबर महीने का वृषभ लग्न राशि वाले आप हैं लक्की, बस कर्म करना चालू कीजिए, हर मामले में मिलेगी सफलता। बस आपको 17 तारीख के बाद सूर्य को जल देना है, क्योंकि सूर्य थोड़ा सा नीच का होगा तो थोड़ा सा घरेलू अस्थिरताएं हो सकती हैं, तो आपको सिर्फ इससे बच के रहना है। दूसरी लग्न और राशि जो बहुत ज्यादा लकी है, इसकी श्रेणी में मैंने डाला है मिथुन लग्न व राशि वाले को। मिथुन लग्न और राशि वाले आप अक्टूबर महीने में लकी क्यों हैं, इसके वास्तविक रीजन को समझिएगा। सर्वप्रथम आपके लग्न का मालिक बुध जो है, है तो पंचम स्थान में, जो केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके रखे हुए हैं, लेकिन 2 अक्टूबर से क्या होगा कि ये चतुर्थ स्थान पे उच्चस्थ हो जाएंगे। अपनी राशि में ये उच्चस्थ होकर के भद्र नामक राजयोग की उत्पत्ति कर देंगे, जिस कारण से आपको क्या होगा कि भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ मिलने लगेगा। माता पिता से विवाद जो चल रहा था वह समाप्त हो जाएगा। इसके अलावा आपके कर्म क्षेत्र का मालिक बृहस्पति जो वक्री चल रहे हैं, ये 18 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे और शनि के साथ पूर्ण रूप से नीच भंग राजयोग की स्थिति को उत्पन्न करेंगे, जिस कारण से क्या होगा कि आपको एक से एक लोगों से संपर्क होगा, नए व्यवसाय के और नए व्यापार के और नए जॉब के अपॉर्चुनिटी मिलने चालू हो जाएंगे। पॉलिटिक्स से लेकर के हर पद में आपकी सम्मान की प्राप्ति होनी चालू हो जाएगी। तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी, आपके भाग्य का मालिक केस मुकदमा या किसी प्रकार का डिवोर्स केस चल रहा है या ससुराल पक्ष का मालिक शनि जो वक्री चल रहे हैं, ये 11 अक्टूबर को जब मार्गी हो जाएंगे तो इन सभी क्षेत्रों से आपको लाभ की संभावनाएं बननी चालू हो जाएंगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहां पे यह भी है कि आपके कुंडली में मंगल की स्थिति की बात करूं तो मंगल जो है ये 22 अक्टूबर से पंचम स्थान में आ जाएंगे, यानी समगृह राशि तुला में, जिसके कारण आपके साथ क्या होगा कि आय का मालिक आय को देखने लगेगा, जिसके कारण धन में बढ़ोतरी होगी और विदेश जाने की संभावनाओं में वृद्धि होने लगेगा।
तीसरा लग्न और राशि जो लकी है उसको मैंने लिया है कर्क लग्न व राशि वाले। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? कर्क लग्न और राशि वाले, आपके जीवन में तो संघर्ष जन्मजात होता है। संघर्ष कर करके इतना ज्यादा चिड़चिड़ापन और इतना ज्यादा स्ट्रगल हो जाता है, कभी-कभी आप बहुत क्रोधित हो जाते हैं, परंतु फिर वही है कि भावुकता और प्यार से आप फिर से पुनः जो है लोगों को पसंद करने लगते हैं। देखिए आपके कुंडली में लकी क्यों मैंने लिया। सर्वप्रथम आपकी कुंडली में कर्म क्षेत्र का मालिक मंगल जो है वो तृतीय घर में अपने कारकत्व स्थान पे बैठा हुआ है 22 अक्टूबर तक, यानी 22 अक्टूबर तक व्यापार में उन्नति तरक्की के रास्ते खुलेंगे, लेकिन 22 अक्टूबर से यह तुला राशि के चतुर्थ स्थान में आकर के आपके आय स्थान को भी देखने लगेगा और आपके कर्म क्षेत्र को भी देखेगा, जिसके कारण क्या हो जाएगा कि आपको संतान, शिक्षा, लव रिलेशन में किसी प्रकार की बाधाएं हो रही थी वह दूर हो जाएंगी, विवाह के योग बनने चालू हो जाएंगे और इसके अलावा प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि के अलावा विदेश जाने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। अब सोचिए कितना शुभकारी होने वाला है। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी देखिए क्या है कि बुध अभी चतुर्थ स्थान में थे, ये 2 अक्टूबर से ये तृतीय स्थान पे अपने उच्चस्थ राशि में चले जाएंगे, जो आपको पराक्रमी बनाएगा। रिश्तेदारों से, छोटे भाई बहनों से, बड़े भाई बहनों से तालमेल में सुधार के साथ में जो है खानदानी संपत्ति का लाभ दिलवा देगा। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे यह भी है, जो सबसे ज्यादा आपको परेशान कर रहा था वह यह था कि गुरु और शनि आपकी कुंडली के सप्तम स्थान में बैठे हुए थे। शनि वक्री और गुरु नीच के, और पूर्ण रूप में नीच भंग राजयोग का फल भी नहीं मिल पा रहा था। तो ऐसे स्थितियों में क्या होगा कि जब गुरु 18 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे तो आपके लिए विवाह के उपयुक्त रिश्ते आने लगेंगे। आय स्थान पे गुरु की दृष्टि और भाग्य का अधिपति होने के कारण आय बढ़ेगा और विदेश जाने की संभावनाएं चालू हो जाएंगी और सीनियर अधिकारियों से तालमेल जो खराब चल रहा था वह भी ठीक हो जाएगा। 11 अक्टूबर को जब शनि मार्गी हो जाएंगे तो विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आएंगे, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क स्थापित होंगे, मानसिक शांति के साथ में आपकी ख्याति बढ़ेगी और कुछ पक्षों में आप दब रहे थे उसका सही निर्णय लेना चालू कर दिएगा। शनि निर्णय का मालिक है, ये जितना सही होगा जीवन में उतना ज्यादा सफल होइएगा। इसके अलावा अगर हम लोग चर्चा करें जो सबसे महत्वपूर्ण बात है शुक्र का, क्योंकि शुक्र आपकी कुंडली में आय का मालिक होता है और शुक्र जो है 2 अक्टूबर से ये पंचम स्थान वृश्चिक राशि में चले जाएंगे, जो आय स्थान को देखेंगे। तदुपरांत आपके जीवन में क्या हो जाएगा, आय स्थान को कोई आय का मालिक देखेगा तो वो बहुत बड़ा राजयोग होता है, यानी धन की प्राप्ति, उन्नति, सफलता और केंद्र त्रिकोण राजयोग भी शुक्र बना देंगे। और इसके बाद 22 अक्टूबर के बाद गुरु और शुक्र में राशि परिवर्तन राजयोग के कारण संपूर्ण मनोकामनाएं आपके पूर्ण होंगे। बस 17 अक्टूबर के बाद अपने मित्रों से और परिवार के लोगों से थोड़ा सावधान रहिएगा, बृहस्पति, सूर्य नीच के होंगे तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है।
इसके अलावा जो है, अगर हम चौथा लग्न और राशि जो लकी है, मैंने क्यों लिया है उसकी चर्चा करता हूं, तो वो है सिंह लग्न व राशि वाले। अब आप ऐसा सोच रहे होंगे कि क्यों सिंह लग्न राशि वाले, संघर्ष करना तो कोई आपसे सीखे। आप जीवन में एक बड़ा लक्ष्य को लेकर के चलते हैं, जो आ, बहुत लोग आपकी भावनाओं और फीलिंग को नहीं समझते। आपके परिवार वाले ही कभी-कभी आपके भावनाओं और फीलिंग को नहीं समझते हैं, लेकिन आपका लक्ष्य कोई काट नहीं सकता है। तो आपको मैंने क्यों लग के लिया ये समझिएगा पहले। सर्वप्रथम आपकी कुंडली में कर्म क्षेत्र का मालिक शुक्र है, हालांकि वहां राहु बैठा हुआ है, तो शुक्र जो है वो तृतीय घर में है, है तो अपनी राशि में, परंतु क्या होगा एक तथ्य को समझिएगा, 2 अक्टूबर से शुक्र चतुर्थ स्थान पे आ जाएंगे और वो कर्म क्षेत्र को देखेंगे। भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति कारक बहुत हद तक शुक्र भी हैं, हालांकि संपत्ति कारक शनि भी हैं, चंद्रमा भी हैं, लेकिन शुक्र भी हैं। और शुक्र जब वृश्चिक राशि में आ जाएंगे 2 अक्टूबर से, तो सातवें दृष्टि से अपने स्वयं की राशि वृषभ को देखेंगे। जब ये स्वयं की राशि वृषभ को देखेंगे तो आपको नए नए नौकरी व्यापार में अवसर अच्छे प्राप्त होंगे, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क स्थापित होगा। प्रेम प्रसंग में किसी प्रकार की अस्थिरताएं हो चुकी थी या रिलेशनशिप खराब हो चुका था, वह ठीक हो जाएगा। इसके अलावा आपके पिता का स्वास्थ्य भी ठीक हो जाएगा, पराक्रमी होइएगा और सरकारी कामकाज का लाभ मिल जाएगा। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी, आपकी कुंडली के सप्तम स्थान के अधिपति शनि जो है ये वक्री हैं अपनी राशि में, इसलिए शुभ फलदायी नहीं है। तो ऐसी स्थितियों में क्या हो रहा है, जो पेट की समस्या, पैरों में कष्ट, कमर दर्द, इसके अलावा गर्दन का पेन जो आपको हो रहा था, 11 अक्टूबर को शनि हो जाएंगे मार्गी, तो इस प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं तो आपके ठीक हो जाएंगे। सर्वप्रथम विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते नहीं आ रहे थे या किसी को आप पसंद करते थे उनके थ्रू किसी प्रकार का आ, कुछ स्थितियों में सुधार नहीं हो पा रहा था, तो वह स्थितियों में सुधार हो जाएगा। इसके अलावा 18 अक्टूबर को बृहस्पति मार्गी होकर के पूर्ण रूपे नीच भंग राजयोग बना देंगे। तदुपरांत क्या होगा, क्योंकि बृहस्पति आपकी कुंडली में पंचम स्थान के और अष्टम स्थान के अधिपति हैं, केस मुकदमा, संतान से लेकर के विवाद और इसके अलावा शिक्षा में बाधा और सम्मान में जो कमी हो रहा था 18 अक्टूबर के बाद वह भी मिलना ठीक हो जाएगा। आगे की जानकारी देता हूं। आय स्थान का मालिक बुध जो है वो वर्तमान समय में जो है आपकी कुंडली के तृतीय स्थान पे है। हालांकि वो भी इनके कालपुरुष के अनुसार तृतीय स्थान कारकत्व होता है, परंतु होगा क्या कि आपकी कुंडली में जो है बुध जो है ये 2 अक्टूबर से <clears throat> धन स्थान में चले जाएंगे, मतलब आय स्थान का मालिक धन स्थान में चला जाएगा। तो क्या होगा, वो भी वक्री अवस्था, वक्री बुध बहुत शुभ होता है, तो आपको चारों तरफ से फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे। आपको किसी से जा करके अपने मित्र से या फिर अपने लव रिलेशन से किसी से मिलना है या विवाह हेतु कहीं रिश्ते लेकर के जाने हैं तो आप जाइएगा और वो काम भी बन जाएगा। और आपका दाम्पत्य जीवन में वाद विवाद जो चल रहा था वह भी ठीक हो जाएगा। और इसके अलावा मानसिक शांति, बहुत जगह पे आप बोल नहीं पा रहे थे तो वह बोलिएगा और अपने आप को साबित भी करने वाले रहिएगा। ये भी एक तथ्य है और एक सही निर्णय रहेगा आपके लिए। इसलिए मैंने आपके लग्न और राशि को बहुत लकी लिया था। और मंगल की चर्चा करते हैं तो मंगल जो है आपकी कुंडली में ये 22 अक्टूबर से पराक्रम स्थान यानी तृतीय घर में आ जाएंगे, जो आपको भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति, गैजेट्स और उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क, पॉलिटिक्स वगैरह में अच्छा पद दे देगा। इसलिए मैंने आपको बोला कि अक्टूबर महीने में बहुत लकी हैं। फिर भी ये समय बहुत ही अच्छा है। बस 17 अक्टूबर के बाद आपको थोड़ा सा क्या करना है कि अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखना है और लग्न का कारक सूर्य नीच का होगा 17 अक्टूबर के बाद, तो थोड़ा सा मानसिक शांति बना के रखिएगा। 17 अक्टूबर के बाद पिता से मतभेद और सीनियर अधिकारियों से मतभेद और सरकारी कर्म क्षेत्र वालों के लोगों से मतभेद मत करिएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो पांचवा लग्न और राशि जिसको मैंने बहुत ज्यादा लकी माना है वो है कन्या लग्न और राशि वाले। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? कन्या लग्न और राशि वाले, पहले आपके तथ्य को समझाता हूं। सर्वप्रथम आपकी कुंडली में लग्न का मालिक और कर्म क्षेत्र का मालिक तो बुध होते हैं और बुध वर्तमान समय में धन स्थान में बैठे हुए थे। 2 अक्टूबर से यह लग्न में ही अपनी स्वयं की राशि में उच्चस्थ हो जाएंगे और वक्री 18 अक्टूबर तक रहेंगे, तदुपरांत वो मार्गी हो जाएंगे। तो ऐसे में क्या होगा कि कर्म क्षेत्र का मालिक और लग्न का मालिक एक ही स्थान पे अपनी राशि में उच्च का हो जाए तो ये पूर्ण रूपेण भद्र योग बना देगा। तदुपरांत क्या होगा कि नए नए व्यापार और नए नए जॉब के अपॉर्चुनिटी आएंगे। पॉलिटिक्स से लेकर के हर पद में आपको सफलता के रास्ते खुलने चालू होंगे और बुरे से बुरे परिस्थितियों में आपको जो है रास्ते अच्छे खुल जाएंगे। आपके सीनियर अधिकारी आपसे बड़े कोई आपको टॉर्चर या तनाव या फिर आपके ऊपर प्रेशर डाल रहे थे तो उस प्रकार की परेशानियों से भी निश्चित तौर पे जो है आपको ये सफलता के रास्तों को निश्चित तौर पे खोल देगा। इसके बाद अगर हम चर्चा करना चाहेंगे दूसरी महत्वपूर्ण क्या है कि जिसको मैंने आपको लिया है, दूसरी महत्वपूर्ण अगर हम चर्चा करेंगे तो दूसरी महत्वपूर्ण जो है आपके कुंडली में वो है ए, मंगल। क्योंकि मंगल देखिए क्या है, अभी लग्न में बैठे हुए हैं और अष्टम स्थान के अधिपति हैं, लेकिन जब मंगल आपकी कुंडली में दो बाईस अक्टूबर से सेकंड हाउस में चले जाएंगे तो धन के रास्ते खुलने लगे, क्योंकि समगिरी राशि है और भाग्य स्थान को भी देखेंगे तो भाग्यशाली भी बनाएगा और मंगल आपकी कुंडली में पराक्रमी भी बना देगा। इसलिए और 22 अक्टूबर के बाद आपके विवाह के बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते भी आने चालू हो जाएंगे। हालांकि विवाह के लिए और भी एक ग्रह कारक होगा, क्यों होगा यह भी बताऊंगा। इसके बाद देखिए मैं चर्चा कर देता हूं बृहस्पति का। आप बोलेंगे बृहस्पति की चर्चा क्यों कर रहा हूं? देखिए कन्या लग्न राशि वाले, बृहस्पति आपकी कुंडली में संपत्ति और व्यापार और विवाह का मालिक होता है। अब बृहस्पति है वर्तमान समय में वक्री और वो 18 अक्टूबर से जो है मार्गी हो जाएंगे। तो जब 18 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे और 18 ही अक्टूबर 18 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे, 11 ही अक्टूबर से शनि भी मार्गी हो जाएंगे। तो सर्वप्रथम कन्या लगन वाले शनि आपकी कुंडली में तो सस योग बना करके रखे हुए हैं और स्वास्थ्य के मालिक है। तो 11 अक्टूबर के बाद फिर देखिए शनि क्या देगा, उसके बाद बृहस्पति के बारे में बता देता हूं। शनि कर्ज से मुक्ति करा देगा, आय की बढ़ोतरी करवा देगा, स्थान परिवर्तन करवाएगा, लव रिलेशन को ठीक करेगा, शिक्षा में बाधा जो हो रहे थे इसको ठीक करेगा और इसके अलावा जो है विदेश यात्राओं का संजोग को बढ़ा देगा। इसके बाद फिर देखिए क्या होगा कि 18 अक्टूबर से बृहस्पति मार्गी हो जाएंगे, जो विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आएंगे। पति पत्नी के मध्य में जो विचारों, मतभेदता और अस्वस्थता की स्थितियां चल रही थी वह ठीक हो जाएंगे और भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का सुख मिल जाएगा। इसी कारण से तो मैंने लकी लिया था आपके लग्न और राशि को अक्टूबर के महीने में। अब अगर हम लोग चर्चा करते हैं कि छठा लग्न और राशि कौन सा लकी है जिसको मैंने लिया है, तो वो मैं चर्चा करूंगा धनु लग्न और राशि वाले का। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि धनु लग्न राशि वाले आपकी जिंदगी में तो स्ट्रगल का एम्पायर खड़ा होता है, करते जाओ करते जाओ, और बुद्धि तो होता है राजा सत्य हरिश्चंद्र का। थोड़ा सा दूसरों की बात पे विश्वास कर लिए, दूसरों की सहायता कर लिए और अपने करोड़ से रोड पे आ जाइए और उसके बाद फिर आइएगा बोलिएगा देखो मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो गया। आपको प्रॉब्लम आने ही नहीं देना, आना देना का मतलब बर्बाद होने का। चलिए बताते हैं क्यों ऐसा हो रहा है कि आप लकी हैं अक्टूबर के महीने में। सर्वप्रथम लग्न और राशि वाले, धनु लग्न राशि वाले, आपके लग्न का मालिक वक्री है, नीच का भी है। 18 अक्टूबर को बृहस्पति होंगे मार्गी। सर्वप्रथम एक बात को समझिएगा, वो शनि के साथ बैठे हैं नीच भंग राजयोग में, लेकिन वक्री हैं। जब लग्न का मालिक वक्री हो रहा है तो तनाव हो रहा है, टेंशन हो रहा है, किसी चीजों पे परफेक्ट आप निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, बहुत अंदर से परेशान चल रहे हैं। जब यह मार्गी हो जाएंगे 18 अक्टूबर से तो निर्णय बढ़ेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी आपकी, और इसके अलावा भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ मिलेगा, माता का स्वास्थ्य ठीक होगा, घरेलू खर्च जो बहुत ज़्यादा मेडिसिन वगैरह में हो रहा है, शुगर, बीपी, थायराइड ये सब जो बढ़ा हुआ है ये सब नियंत्रण में आ जाएगा, कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रण में आ जाएगा। इसके बाद देखिए 18 अक्टूबर को बृहस्पति क्योंकि मार्गी होंगे तो आपके लव रिलेशन में भी सुधार हो जाएंगे और आपके फंसे हुए पैसे भी सब जगह से निकल जाएंगे। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी क्या है कि 11 अक्टूबर तक शनि वक्री से मार्गी हो जाएंगे। तो शनि आपकी कुंडली में धन का मालिक है, पराक्रम का मालिक है। पराक्रम और धन जिसके पास हो वह महत्वपूर्ण शख्स होता है इस सृष्टि पे। तो आपके साथ क्या हो रहा था, अभी पराक्रमी भी नहीं हो पा रहे थे, अपने पैसे दूसरों से नहीं मांग पा रहे थे, रिश्तेदारों को जो आपने पैसे दे रखे थे उनकी मुसीबतों के समय पे वो रिटर्न आपको नहीं कर रहे हैं। तो 11 अक्टूबर के बाद आपके अंदर पराक्रम आएगा, जिसका कारण सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा, जिसके कारण आपके पराक्रम में वृद्धि हो जाएगी, रिश्तेदारों से, छोटे भाई बहनों से तालमेल भी ठीक होगा, खानदानी प्रॉपर्टी का लाभ मिल जाएगा। धन स्थान पर शनि बैठने के कारण आप बोलिएगा और अपनी वाणी कदम पे दूसरों को अट्रैक्ट करिएगा और अपने काम निकालिएगा। तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी देखिए क्या है कि आपकी कुंडली में बृहस्पति जो है 18 अक्टूबर तक ए, माफ करेंगे, तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी आपकी कुंडली में क्या है कि आपकी कुंडली में जो है आय स्थान पे बुध और शुक्र विराजमान है। तो 2 अक्टूबर से बुध जो है वो कन्या राशि में यानी कर्म क्षेत्र में आ जाएंगे। जब ये कर्म क्षेत्र में आ जाएंगे तो आपकी कुंडली में क्या लाभ मिलेगा? जब ये कर्म क्षेत्र में आ जाएंगे तो आपके जीवन में बुध जो है नए नए नौकरियों की अपॉर्चुनिटी को लाएगा, नए नए व्यापार की अपॉर्चुनिटी को लाएगा। क्यों ऐसा इसलिए बोल रहा हूं धनु लग्न राशि वाले, क्योंकि बुध भद्र नामक शुभ राजयोग बना देगा। और इसके अलावा बुध आपकी कुंडली में जो है कर्म क्षेत्र के अलावा सातवें घर के अधिपति और मालिक भी हैं। यानी आपका 2 अक्टूबर से 18 अक्टूबर के बीच में विवाह के रिश्ते बहुत ही आएंगे और 18 अक्टूबर के बाद विवाह भी सेट हो जाएंगे। आपके दाम्पत्य जीवन, पार्टनरशिपिंग के रिलेशनशिप, सभी चीजों को यह ठीक करने वाला रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, नौकरी या व्यवसाय में कोई बड़ा परिवर्तन करना चाहते थे, कोई ऑफर्स वगैरह अच्छे नहीं आ रहे थे, तो चलो कम से कम ये तो कंफर्म हो गया कि जब बुध रहेंगे कर्म क्षेत्र में तो इससे रिलेटेड समस्याएं तो आपकी दूर हो जाएंगी। इसलिए तो धनु लग्न राशि वाले मैंने आपको लकी माना था अक्टूबर के महीने में। सातवां लग्न राशि जिसको मैंने लकी माना है वो है मकर लग्न और राशि वाले। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, बताता हूं। मकर लग्न और राशि वाले निश्चित तौर पे आपका एक सिद्धांत है, आप उसी के प्रिंसिपल पे चलने वाले व्यक्ति हैं। इसके अलावा जो है आपका एक सिद्धांत है, आप उसी के अनुसार अपनी बातों को रखने वाले व्यक्ति हैं। कभी-कभी आपका सिद्धांत आपको ही खा बैठता है। कभी-कभी आपके रूल्स रेगुलेशन लोगों के मध्य में ऐसा छवि बना देता है कि लोग सोचते हैं कि आप करोड़पति हैं, अरबपति हैं, बहुत घमंड है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। आपका काम है सीधा बात करो, सीधा अपने लक्ष्यों को तय करो। लेकिन देखिए दुनिया है, कह सकता हूं सेल्फिश, तो थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज, आप समझ रहे हैं ना मेरे बोलने का अर्थ क्या है, लोगों के मध्य में तालमेल, चालाकी। जी देखिए आपको क्यों लकी माने, पहले ये समझिएगा। आपके लग्न का मालिक शनि लग्न में बैठ के शश योग तो बनाया बट वक्री है। 11 अक्टूबर से ये मार्गी हो जाएंगे, तो 11 अक्टूबर के बाद आपका मान सम्मान ठीक होने लगेगा, हेयर फॉल वगैरह की समस्याएं दूर हो जाएंगी, मानसिक तनाव, सिर दर्द ठीक हो जाएगा, पति पत्नी के मध्य में और लव रिलेशन के मध्य में वैचारिक मतभेद ठीक हो जाएंगे और विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते आने लगेंगे। 18 अक्टूबर को बृहस्पति मार्गी हो जाएंगे, जो बृहस्पति गुरु शनि के साथ बैठ के नीच भंग राजयोग में है। तो 18 अक्टूबर का बृहस्पति का चतुर्थ कर्क राशि पे सातवें स्थान पे दृष्टि उच्च का विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते, पत्नी का स्वास्थ्य या पति का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था वह ठीक हो जाएगा। पंचम स्थान पर दृष्टि रहेगी तो उच्च शिक्षा का लाभ मिल जाएगा। प्रेम से विवाह के योगों में यह वृद्धि कर देने वाला रहेगा, क्योंकि द्वितीय सप्तमेश और पंचमेश पे प्रभाव एक साथ हो जाएगा और दोनों एक साथ युति बना करके बैठे हुए हैं। इसके अलावा जो है आपके कर्म क्षेत्र का मालिक शुक्र की बात करता हूं तो कर्मेश आयस हो जाएगा 2 अक्टूबर से, जो 30 अक्टूबर तक रहेगा वृश्चिक राशि में, और वह समग्री राशि होती है शुक्र की। तो तदुपरांत विदेश जाने की संभावनाओं में विशेष वृद्धि हो जाएंगे। इसके अलावा जो है विदेश से एक्सपोर्ट इंपोर्ट, बड़े भाई बहनों के अलावा छोटे भाई बहनों से बहुत ही अच्छे तालमेल आपके ठीक हो जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या रहेगा कि कर्म क्षेत्र का मालिक आय में चला जाता है तो आपके जीवन में लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट का लाभ मिलता है। किसी भी संस्था में एक अचानक ऊंचे पद की प्राप्ति होती है। और लकी मानने का रीजन क्या था, देखिए बुध जो आपकी कुंडली में भाग्य के मालिक हैं और बुध जो आपकी कुंडली में कर्ज के मालिक होते हैं, ये 2 अक्टूबर से 18 अक्टूबर तक कहां रहेंगे? वक्री अवस्था में कन्या राशि में, और 18 अक्टूबर को ही वक्री अवस्था में इसे ये मार्गी में हो जाएंगे, तो ये भद्र योग बना देगा। तो आपको क्या होगा, 2 अक्टूबर के बाद कर्ज की मुक्ति धीरे धीरे होनी समाप्त हो जाएंगे। कोई शत्रु आपको परेशान कर रहा था, केस मुकदमा का धमकी दे रहा था, आपकी हिम्मत नहीं थी क्योंकि आपका समय साथ नहीं दे रहा था, आप उनसे भिड़ जाइएगा और अपनी बातों को साबित करिएगा और आप विजयी होइएगा। सीनियर अधिकारियों से और माता पिता से तालमेल भी यह ठीक कर देगा। मानसिक शांति के अलावा उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क भी स्थापित करवाएगा। तो कहीं नहीं तो कहीं मकर लग्न वाले, ये भी एक रीजन था लकी मानने का। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे देखिए, जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, आपके आय का मालिक और संपत्ति का मालिक मंगल जो है वह जो है 22 अक्टूबर तक तो भाग्य स्थान में है, 22 अक्टूबर को कर्म क्षेत्र में चले जाएंगे, यानी तुला राशि में, समगिरी राशि में, और संपत्ति स्थान को देखेगा और आय का मालिक होता है, तो सोच लीजिए क्या लाभ मिलेगा। और लग्न पे इसकी उच्च की दृष्टि चली जाएगी, यानी आपकी ख्याति बढ़ाएगा 22 अक्टूबर के बाद। और 22 अक्टूबर के बाद तो शुक्र और मंगल का राशि परिवर्तन राजयोग भी हो जाएगा। तो 22 अक्टूबर के बाद अचानक संपत्ति, माता पिता से तालमेल में वृद्धि और पुराने पैसे फंसे हुए और आईएएस वगैरह ये बड़ा हाई पोजीशन के एग्जामिनेशन वगैरह में विजयी होने के चांसेस रहेंगे। हाँ, एक बात अवश्य बोलूंगा कि सूर्य जो आपकी कुंडली में नीच का हो जाएगा 17 अक्टूबर के बाद, तो 17 अक्टूबर के बाद थोड़े से मानसिक मेंटल पीस के अलावा दूसरों के लिटिगेशन या केस मुकदमा मत फंसिएगा, नहीं तो सारे योग रखे के रखे रह जाएंगे, याद रखिएगा। अंतिम लग्न राशि जो आठवां लग्न राशि है जिसको मैंने लकी माना है, वास्तविक रीजन क्यों है और कौन सा लग्न है ये सुनिए। सबसे पहला अंतिम लग्न और राशि जिसको मैंने लकी माना है वो है मीन लग्न और राशि वाले। खैर आपकी चर्चा ही क्या करें, आप तो पैदा ही होते हैं दूसरों की जिंदगी बनाने के लिए, अपना बनाने का फुर्सत नहीं है, क्योंकि आप अब दूसरों के बनाते बनाते अपने आप को इतना डेप्थ में कर लेते हैं कि उठने का टाइम नहीं मिलता। इसलिए तो बोलता हूँ थोड़ा दिमाग लगाइए, चालाकी कीजिए, पर आपको कितना भी बोल दो कुछ फायदा नहीं, इधर से सुनो और आप इधर से निकाल दो। मैं भी परेशान हूँ अठारह साल से astrology करते करते, समझाते समझाते थक गया, और मीन लग्न वाले एक ही वर्ड बोलते नहीं होता है। फिर भी मेरा काम है बदलना, मैं बदल सकता हूँ, आपके कर्म को, आपके भाग्य को नहीं, क्योंकि आज के जमाने में अगर सबसे बड़ा फ्रॉडगिरी का काम है तो astrology ही है। और इसमें अगर मैं कोई गारंटी बोलता बदल दूंगा तो ये टफ है। हाँ, कोशिश कर सकता हूं आपको बदलने का, भाग्य बदलने का नहीं। तो मीन लग्न राशि वाले, ऐसा क्यों है कि मैंने आपको लकी माना है? सुनिए, आपके कर्म क्षेत्र का मालिक जो है वह है बृहस्पति, और बृहस्पति जो है आपकी कुंडली में वो कहाँ बैठा हुआ है? आय स्थान पे वक्री अवस्था में। 18 अक्टूबर को ये मार्गीय हो जाएंगे, तो 18 अक्टूबर को कर्मेश मार्गीय हो जाएंगे और शनि के साथ पूर्ण रूप से नीच भंग राजयोग बनाएंगे। तो ऐसी स्थितियों में क्या होगा कि आपके जीवन में नए नए व्यापार और नए नए नौकरियों की अपॉर्चुनिटी आ जाएंगे। बृहस्पति लग्न के मालिक हैं, लग्नेश का पूर्ण रूप से नीच भंग राजयोग बनेगा तो बड़े निर्णय लीजिएगा। मानसिक शांति के अलावा जो है घबराहट भी दूर हो जाएगा और अपने कर्म के अनुसार जो आपको ख्याति नहीं मिल पा रही थी वह मिलना चालू हो जाएंगे। इसलिए तो लकी लिया था। इसके अलावा और क्या रीजन है सुनिए, आपके भाग्य का मालिक मंगल जो है इसकी चर्चा करूंगा। ये 22 अक्टूबर तक जो है रहेंगे सातवें घर में, यानी कन्या राशि में। सा-, 22 अक्टूबर के बाद ये चले जाएंगे कहाँ? ये चले जाएंगे अष्टम स्थान में। लेकिन क्या होगा, 22 अक्टूबर से जाएंगे तो 22 अक्टूबर से तुरंत जो है शुक्र और मंगल का राशि परिवर्तन राजयोग बन जाएगा। तो आपका पूरा महीना मंगल भाग्यशाली, पदोशाली, उन्नतिशाली बनाएगा, विदेश यात्रा की ओर प्रेरित करने वाला रहेगा, सीनियर अधिकारियों से तालमेल ठीक होगा, छोटी मोटी यात्राओं का लाभ और सरकारी काम के सारे फायदे निकलने चालू हो जाएंगे। तीसरा महत्वपूर्ण क्यों मैंने लकी माना, क्योंकि आपकी कुंडली में आय और द्वादश यानी आय और खर्च का मालिक शनि होता है। 11 अक्टूबर को यह भी मार्गी हो जाएंगे अपनी राशि में, यानी 11 अक्टूबर का, का कर्ज का मुक्ति, विदेश यात्रा में किसी प्रकार का सरकारी डॉक्यूमेंट बाधा, ये सभी दूर हो जाएंगे। इसके बाद की अगर चर्चा करना चाहेंगे, क्यों कारण था कि मैंने लकी माना, वो है शुक्र। वास्तविक रीजन देखिए शुक्र क्या है। शुक्र आपकी कुंडली में अष्टम स्थान और पराक्रम के मालिक हैं। ये चले जाएंगे 2 अक्टूबर से भाग्य स्थान में और अपनी स्वयं की राशि के तृतीय घर को देखेंगे, जो पारिवारिक तालमेल के सा-, तालमेल के साथ रिश्तेदारों के पास जो अपने पैसे दान के स्वरूप में दे रखे थे वह रिटर्न मिल जाएंगे। आपके अंदर हिम्मत आएगा, कॉन्फिडेंट आएगा, पराक्रमी बनेंगे। इसलिए तो मैंने लकी माना था। इसके अलावा एक वास्तविक रीजन समझिए जो सबसे महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण यह है कि बुध अष्टम स्थान में है, जो आपको क्या कर रहा था कि स्वास्थ्य खराब, संपत्ति बनने नहीं दे रहा था। तो अट-, अ, 2 अक्टूबर से ये चले जाएंगे अपने, अ, स्वयं की राशि कन्या में, उच्च का होकर के सप्तम स्थान में भद्र योग बना देंगे, जो विवाह के लिए उपयुक्त रिश्ते, लव रिलेशन में सुधार, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ, सम्मान, ख्याति और इसके अलावा जो है भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ दे देगा। इसलिए तो मैंने लकी माना था। परंतु हाँ, 17 अक्टूबर से देखिए सूर्य जो है ना अष्टम स्थान में नीचस्थ रहेंगे, तो 17 अक्टूबर के बाद केस मुकदमा, अ, से बचना है और ससुराल पक्ष से मतभेद नहीं करना है और किसी को अपने से छोटा नहीं मानना है, मतलब लेवल में रखना है ताकि गलत ना उसके मन में फीलिंग जाए और बाद में आपके ऊपर हावी ना हो जाए।
तो प्रिय दर्शकों, आठ लग्न और राशि क्यों था अक्टूबर महीने में लकी, इसके संपूर्ण वृत्तांत मैंने आपको जानकारी दी है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से पूर्ण रूप से संतुष्ट होंगे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।